हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है narzo 30A और आज के सुनो में जो है इसका gaming रिव्यू करेंगे। इस फोन में जो हमें मीडियाटेक का Helio G85 octa-core chipset देखने को मिलता है और मेरे पास जो वेरिएंट है वह है चार जी बी चौंसठ जी बी। तो देखते हैं इस फोन का gaming परफॉर्मेंस कैसा रहता है। साथ साथ यहाँ पर एक छोटा सा बैटरी ड्रेन टेस्ट और हीट टेस्ट भी करेंगे। बैटरी परसेंटेज की बात करें तो अभी आप देख पा रहे होंगे हंड्रेड परसेंट है और इस फोन में जो है सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी देखने को मिल जाता है। और टेम्परेचर की बात करें तो अभी आप देख पा रहे होंगे रूम टेम्परेचर 31.5 के आसपास है और फोन के टेम्परेचर की बात करें तो 34 के आसपास देखने को मिल रहा है, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर जो है टेम्परेचर काफ़ी सही है। देखते हैं गेम खेलते टाइम इसका टेम्परेचर हाई होता है कि नहीं और बैटरी यहाँ पर कितना ड्रेन होता है। लगभग मैं एक घंटा गेम खेलूंगा, तो ये वीडियो जो है आप स्टिल एंड तक देख लीजिएगा। फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया अपलोड का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहता हूँ। और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. So guys, अभी जो आप ये गेम प्ले देख पा रहे हैं ये है PUBG mobile और यहाँ पर बेसिकली मैं जो है PUBG mobile को सिर्फ और सिर्फ रिव्यू पर्पस के लिए खेल रहा हूँ। यहाँ पर जो है आपको दिखाना चाहता हूँ जो इस फोन में जो है PUBG कैसा चल रहा है। बाकी यहाँ पर जो है इंडियन गवर्नमेंट ने इसे जो है बैन करके रखा हुआ है इंडिया में, बट जल्दी यहाँ पर जो है PUBG का एक नया अवतार आएगा जो कि है न्यू स्टेट नाम से, तो देखते हैं वो कब तक आता है। फिलहाल यहाँ पर जो है मैं रिव्यू पर्पस से खेल रहा हूँ। तो यहाँ पर बात करूँ तो मुझे लगभग जो है यहाँ पर देख पा रहे होंगे दस मिनट हो चुका है इसे खेलते हुए और मैं इसे जो है इसके बाय डिफ़ॉल्ट Graphics में खेल रहा हूँ। मैंने यहाँ पर Graphics में कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया है और अगर सच बात बताऊँ तो यहाँ पर जो है बाय डिफ़ॉल्ट Graphics में ये थोड़ा सा मुझे जो है लैगी लग रहा है, थोड़ा चिपक रहा है। आप भी नोटिस कर पा रहे होंगे थोड़ा सा यहाँ पर जो है चिपक रहा है गेम। और यहाँ पर अगर मैं Graphics की बात करूँ तो मैंने अभी तक देखा नहीं है बाय डिफ़ॉल्ट Graphics इसने क्या लेके रखा है, तो एक बार जो है चेक कर लेते हैं बाय डिफ़ॉल्ट Graphics इसने क्या लेके रखा है। वो है थोड़ा सा सेफ साइड हो जाते हैं वरना कोई भी आके ठोक के चल जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर चलते हैं सेटिंग्स पे और आते हैं Graphics पे। तो आप यहाँ पर देख पाएंगे बाय डिफ़ॉल्ट Graphics इसका एच डी और यहाँ पर फ्रेम रेट हाई रहता है। और अगर यहाँ पर फ्रेम रेट हाई की बात करें तो देखते हैं यहाँ पर जो फ्रेम रेट है वो हमें कितना देखने को मिलता है। तो FPS आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे क्लियर आपको 30 FPS, 29, 25 ऐसे जो FPS देखने को मिलते हैं। अगर आप यहाँ पर Graphics को जो है हाई पे और यहाँ पर जो है HD पे लेकर खेलते हैं तो तो बेसिकली यहाँ पर जो है मुझे परफॉर्मेंस उतना खास अच्छा नहीं लगा HD और हाई पे। यहाँ पर जो है थोड़ा सा जो है इसको बढ़ा देते हैं, यहाँ पर बैलेंस और अल्ट्रा कर देते हैं और देखते हैं बैलेंस और अल्ट्रा में हमें परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिलता है। Graphics में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ जाएंगे जैसे ही आप बैलेंस और अल्ट्रा करते हैं। यहाँ पर देख पा रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं और एक बंदा है जिसको किल कर देते हैं फटाफट, तो वो अंदर घर के अंदर चला गया। तो चलिए देखते हैं हम किल कर पाते हैं या खुद किल हो जाते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पर जो है स्मूथ हो गया है गेम, पहले की तरह चिपक नहीं रहा है।
तो यहाँ पर मैंने जो है बंदे को लपेटे में ले लिया है और देख पा रहे हैं किल करने के बाद भी कैसे यहाँ पर हो रहा है। बेसिकली यहाँ पर जो है गेम प्ले काफ़ी बढ़िया है, मुझे यहाँ पर जो है अब थोड़ा सा ठीक लग रहा है यहाँ पर, हालांकि अभी भी थोड़ा सा चिपक रहा है अगर सही बताऊँ तो। यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे एमएस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। ऑब्वियसली यहाँ पर जो है पबजी को इंडिया में बैन कर दिया गया है, आप सभी जानते होंगे। तो यहाँ पर जो है ये ग्लोबल वर्जन है, जिस वजह से यहाँ पर जो है इंडिया में एमएस उतना अच्छा नहीं आ रहा है गेम का। बाकी यहाँ पर जो है गेम प्ले की बात करें तो आप इस फ़ोन में जो है पबजी को बड़े आराम से प्ले कर पाइएगा। इनफैक्ट अगर मैं यहाँ पर जो है आपको फटाफट से Graphics को फिर से चेंज करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो है मैं चलता हूँ सेटिंग्स पे और यहाँ पर Graphics में आ जाते हैं। स्मूथ में भी आपको अल्ट्रा ही ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। स्मूथ और अल्ट्रा में खेल कर देखते हैं और यहाँ पर जो है थोड़ा कलरफुल कर लेते हैं। अब यहाँ पर देख पाएंगे तो अब कुछ इस तरीके का आपको नज़र आएगा। और gaming परफॉर्मेंस की बात करें तो अब यहाँ पर और थोड़ा स्मूथ हो गया है और यहाँ पर कहीं से जो है फायरिंग हो रही है, तो देखते हैं यहाँ पर बंदा किधर है। तो वहाँ पर कोई जीप है, यहाँ पर आसपास कहीं बंदा है, यहाँ से फायरिंग हो रही है, तो उस वाले बिल्डिंग से फायरिंग हो रही है। तो देखते हैं वहाँ पर कौन है और सबको एक एक करके खोपचे में लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने जो है इसको भी किल कर दिया, जैसे कि आपने देखा। और फ्रेंड्स स्मूथ और अल्ट्रा में अगर आप खेलते हैं तो यहाँ पर आपको जो है मैक्स टू मैक्स यहाँ पर जो है 40 42 FPS देखने को मिल जाता है। 39 40 42 ऐसे ही जो है आपका FPS वेरी करते रहता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और परफॉर्मेंस वाइज मुझे यहाँ पर जो है स्मूथ और अल्ट्रा पे ही जो है काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिला, जबकि हाई एच डी पे जो है यहाँ पर परफॉर्मेंस उतना खास अच्छा नहीं था, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से स्मूथली तरीके से हो रहा है, हालांकि यहाँ पर थोड़ा सा अटक रहा है, वो मैं बता दूं किस लिए। यहाँ पर जो एमएस है वो आप देख पा रहे होंगे कभी जो है 300 चल जा रहा है, कभी 150 आ रहा है। तो यहाँ पर जो है एमएस के लिए बेसिकली यहाँ पर जो है ग्लोबल वर्जन है, सर्वर सही से कैच नहीं कर रहा है, जिस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा अटक रहा है। न्यू स्टेट अगर आता है इंडिया में लॉन्च होता है तो यहाँ पर जो है आपका गेम प्ले काफ़ी स्मूथ होगा, क्योंकि एमएस भी आपको वहाँ पर जो है 39 40 ऐसे ही मिलेगा। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर जो गेम प्ले है वो काफ़ी स्मूथ है। और काफ़ी लोग बोलते हैं जायरोस्कोप है कि नहीं, तो यहाँ पर मैं आपको जायरोस्कोप भी दिखा देता हूँ। चलते हैं सेटिंग्स में, यहाँ पर आ जाते हैं जायरोस्कोप को एनेबल करने के लिए। तो जायरोस्कोप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैं ऑलवेज ऑन पे करता हूँ और यहाँ पर आप देख पाएंगे जायरोस्कोप इसमें जो है दिया गया है। और अगर जायरोस्कोप की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको काफ़ी ज़्यादा ग्रेट तो नहीं बोलूँगा इसका जायरोस्कोप परफॉर्मेंस आप देख पा रहे होंगे, बट यहाँ पर जो है मेरे हिसाब से सही है। अब थोड़ा सा यहाँ पर ड्राइविंग वगैरह करके देखते हैं, यहाँ पर जो जायरोस्कोप का परफॉर्मेंस है क्या ड्राइविंग में यहाँ पर सही देता है। कार बोले तो वो रहा कार, तो यहाँ पर जो है आपको ड्राइविंग करके थोड़ा सा दिखा देते हैं। और मेरा यहाँ पर जो है सर्कल भी जो है आने वाला है, तो मैं यहाँ पर ड्राइविंग करके सर्कल की तरफ निकल लेता हूँ। तो अब यहाँ पर जो है असली जायरोस्कोप का टेस्ट हो जाएगा ड्राइविंग करते टाइम बेसिकली। ओ पीछे बंदा आया, बंदा आया, बंदा आया, बंदा आया, बंदा आया यार, शिट शिट मैन, मुझे बंदा किल कर दिया। तो मुझे गेम फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा आपको जायरोस्कोप दिखाने के लिए। सो गाइस, पिछले गेम में पता नहीं कहाँ से वो अचानक से एक बंदा आ गया और मुझे उसका फुटस्टेप भी नहीं मिला और मुझे किल कर दिया मैं जब गाड़ी पे था। और यहाँ पर जो है जायरोस्कोप परफॉर्मेंस आपको दिखाना है। तो जायरोस्कोप परफॉर्मेंस की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जायरोस्कोप का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बढ़िया है। अगर मैं आपको यहाँ पर जो है गन चलाते हुए दिखाऊँ तो यहाँ पर देख पाएंगे जायरोस्कोप का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बढ़िया है, एक्यूरेट है, एकदम करेक्ट है। और यहाँ पर जो है ज़्यादा आपको जो है लैग लुक नहीं पता चलेगा, काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है जायरोस्कोप हो रहा है। हालांकि थोड़ा सा और बेटर होता तो काफ़ी बढ़िया होता। और आपको यहाँ पर जो है ड्राइविंग परफॉर्मेंस में मैं दिखा देता हूँ। ड्राइविंग यहाँ पर जो है मुझे बाइक मिला है तो मेरा बंदा जो है गाड़ी लेके भाग गया, फरार हो गया। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर ड्राइविंग परफॉर्मेंस की बात करें तो आप यहाँ पर जो है बड़ी मस्त तरीके से गाड़ी वोड़ी के चला सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको लैग लुक नहीं होगा जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और बाइक चलाने में पता ही है कितना ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। और यहाँ पर बाइक की बात करें तो बाइक भी यहाँ पर काफ़ी स्मूथ तरीके से चल जा रहा है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और मुझे जो है यहाँ पर कोई भी जो है गाड़ी चलाते वक्त स्पेशली लैग या फिर फ्रेम ड्रॉप देखने को तो नहीं मिल रहा है। देख पा रहे हैं मैं काफ़ी ऊंचे तक, और यहाँ पर जगह जगह पे कोहरा हो चुका है। तो बेसिकली मुझे कोई कार भी नज़र नहीं आ रहा है। इनफैक्ट अगर बात करूँ तो यहाँ पर जो है गेम प्ले काफ़ी बढ़िया, और मेरा बंदा शायद चपेटे में आ गया किसी के, तो यार मैं यहाँ पर चपेटे में आना नहीं चाहता। तो बेसिकली यहाँ पर बात करूँ तो गेम प्ले यहाँ पर जो है काफ़ी स्मूथली तरीके से हो जाता है। आप यहाँ पर पबजी को काफ़ी अच्छे तरीके से एंजॉय कर पाएगा, किल कर पाइएगा। अगर आप यहाँ पर जो है Graphics को स्मूथ में रख कर खेलते हैं तो स्मूथ अल्ट्रा पे आपको जो है यहाँ पर 40 FPS तक जो है gaming देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 37, 36, 40 के आसपास यहाँ पर जो है आपको gaming देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो है आपको लैग, फ्रेम ड्रॉप नहीं देखने को मिलेगा। मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है क्योंकि बेसिकली मैं ग्लोबल वर्जन खेल रहा हूँ। ग्लोबल वर्जन में होता क्या है, यहाँ पर जो एम एस है ना वो काफ़ी हाई चल जा रहा है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 600 के आसपास, 150 के आसपास जो है एम एस जा रहा है। तो बेसिकली इस वजह से यहाँ पर जो है बीच बीच में मुझे लैग या फिर फ्रेम ड्रॉप का सामना कर पड़, करना पड़ रहा है। बेसिकली अगर यहाँ पर इंडियन वर्जन आ जाता है न्यू स्टेट जो कि आने वाला है, तो यहाँ पर जो है गेम प्ले और भी स्मूथ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है ग्लोबल वर्जन में क्या होगा, आपका एम एस जो है वो सही रहेगा, इंटरनेट के थ्रू आप काफ़ी अच्छे तरीके से प्ले कर पाएगा और आपको लैग भी नहीं देखने को मिलेगा। आफ्टर ऑल देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से मैं जो है बाइक को ड्राइव कर पा रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर जो है गेम प्ले को बंद करूँगा क्योंकि मुझे नेक्स्ट गेम भी खेलना है। और फटाफट से टेम्परेचर को भी मेजरमेंट कर लेते हैं कितना यहाँ पर जो है हीट वगैरह हो रहा है। तो यहाँ पर 37 मिनट हो चुका है और यहाँ पर रूम टेम्परेचर की बात करें तो 32 पॉइंट नाइन के आसपास, 33 हो गया है। और यहाँ पर फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें तो 43 तक चल गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। गर्मियों का मौसम है और मैं यहाँ पर एसी फैन सब कुछ ऑफ करके जो है gaming रिव्यू कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है 43, 44 के आसपास यहाँ पर जो है चल जाता है हीट 44.9, यानी कि यहाँ पर जो है 45 भी टच कर जाएगा मे बी। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर टेम्परेचर की बात करें तो गर्मी के हिसाब से यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो काफ़ी सही लगा मुझे, उतना ज़्यादा मैं हाई नहीं बोलूँगा, बट मीडियाटेक का प्रोसेसर जो है थोड़ा सा हीट होता ही है और यहाँ पर गर्मी पड़ रहा है तो जिस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा टेम्परेचर ज़्यादा है। बाकी यहाँ पर जो है अगर मौसम ठीक ठाक रहता है तो ठीक ही है आफ्टर ऑल। तो मैं यहाँ पर जो है बढ़ता हूँ नेक्स्ट गेम की तरफ। सो गाइज अब जो आप ये गेम प्ले देख पा रहे हैं ये है Call of duty का बैटल रॉयल वर्जन। जी हाँ, यहाँ पर जो है मल्टीप्लेयर और एक बैटल रॉयल है। पहले जो है मल्टीप्लेयर होता है उसके बाद बैटल रॉयल। तो मैंने यहाँ पर जो है बेसिकली बैटल रॉयल से ही स्टार्ट किया है। और बैटल रॉयल की बात करें तो यहाँ पर जो है गेम प्ले काफ़ी स्मूथ है। करीब पंद्रह मिनट से ऊपर हो गया मैं गेम खेला हूँ, एक किल भी मैं कर चुका हूँ। और यहाँ पर जो है आप देख पाएंगे काफ़ी अच्छे तरीके से चल रहा है, जंप वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से, कोई भी लैग फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिल रहा है। और अगर मैं यहाँ पर बात करूँ Graphics की तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट Graphics में खेला हूँ। यहाँ पर मैंने Graphics में कोई भी जो है फेरबदल नहीं किया है, जो ऑटोमेटिकली इसने लिया था वही ऑटोमेटिकली Graphics में मैं यहाँ पर खेला हूँ। तो यहाँ पर जो है आपको दिखा देते हैं, सेटिंग्स पे चलते हैं, सेटिंग्स पे चलते हैं और यहाँ पर आपको जो है दिखा देते हैं Graphics. तो आप यहाँ पर Graphics देख पाएंगे, इसका जो है Graphics है ये है लो और मीडियम, और यहाँ पर आप जो है मीडियम और यहाँ पर हाई कर सकते हैं। और अगर हम मीडियम और हाई करते हैं तो यहाँ पर फ्रेम रेट की बात करें तो आपके यहाँ पर जो है max to max 40 frame per second यहाँ पर जो है गेम प्ले खेलने का मौका मिलेगा। इससे ज़्यादा आप यहाँ पर जो है नहीं कर सकते हैं बैटल रॉयल में। और अगर बात करूँ मल्टीप्लेयर की तो वहाँ पर जो है आपको 60 तक देखने को मिल जाता है। तो मतलब बंदे को किल कर लेते हैं, तो मैंने इसको भी किल कर लिया जैसे कि आपने देखा। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर जो है आपको 40 FPS तक जो है gaming का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप 40 FPS तक तो जो है इसमें गेम खेल सकते हैं और काफ़ी स्मूथली तरीके से आप यहाँ पर Call of duty को एंजॉय कर सकते हैं। Call of duty खेलने में यहाँ पर आपको कोई भी लैग फ्रेम देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर जो है मैं मल्टीप्लेयर वर्जन दिखाऊंगा। पहले जो है इस बंदे को मैं किल कर देता हूँ भाई, हाँ आराम से मैंने किल कर दिया। तो देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है किलिंग वगैरह में भी कोई भी इशू नहीं हो रहा है। काफ़ी आराम से यहाँ पर जो है आप गेम को एंजॉय कर पाएगा। Call of duty अगर आप इसमें खेलते हैं तो बैटल रॉयल यहाँ पर आप जो है फोर्टी FPS तक बड़ी आराम से इसमें खेल पाइएगा और आपको लैग फ्रेम ड्रॉप जो है Call of duty में एकदम ही नहीं देखने को मिलेगा। मैंने यहाँ पर जो है पंद्रह मिनट हो चुका गेम खेलते हुए और मुझे कोई भी लैग फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिला। तो अब यहाँ पर जो है Call of duty का हम मल्टीप्लेयर वाले जो है वर्जन में चलते हैं और वहाँ पर दिखाता हूँ जो आपको सिक्सटी FPS तक जो है मल्टीप्लेयर में gaming देखने को मिल जाता है।
सो फ्रेंड्स, अब जो आप ये गेम प्ले देख पा रहे हैं यह है Call of duty का मल्टीप्लेयर वर्जन। और अगर बात करूँ मल्टीप्लेयर वर्जन की तो यहाँ पर आप जो है सिक्सटी FPS तक gaming कर पाइएगा। और जैसे कि बैटल रॉयल वर्जन इससे पहले मैंने खेला था और बैटल रॉयल वर्जन में जो है हमें थर्टी FPS तक ही gaming देखने को मिला था, जबकि यहाँ पर जो है मल्टीप्लेयर वर्जन में हमें जो है सिक्सटी FPS तक gaming देखने को मिलता है। और यहाँ पर एनिमी जो है काफ़ी सारे आ रहे हैं, तो पहले इनको जो है ख़त्म कर लेते हैं। तो देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है गेम प्ले काफ़ी स्मूथ है, कोई भी लैग फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिल रहा है। और मैं आपको दिखा दूँ सिक्सटी FPS तक यहाँ पर gaming देता है। तो यहाँ पर देख पाएंगे FPS जो है सिक्सटी तक जा रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और जबकि बैटल रॉयल में जो है थर्टी FPS तक ही हमें gaming देखने को मिला था। और यहाँ पर Graphics आपको सेम देखने को मिलेगा। Graphics में यहाँ पर जो है कोई भी हेर बदल नहीं है। मैं आपको यहाँ पर Graphics को भी जो है दिखा देता हूँ। यहाँ पर कोने में छिप के चलते हैं सेटिंग्स पे और यहाँ पर आ जाते हैं सेटिंग्स पे। और यहाँ पर जो है Graphics की बात करें तो सेम Graphics आपको देखने को मिलता है, मीडियम और हाई। यहाँ पर जो है Graphics में कोई चेंजेस नहीं है, बट यहाँ पर जो है आप मल्टीप्लेयर वर्जन अगर खेलते हैं तो सिक्सटी FPS यहाँ पर जो है gaming हो जाता है। और यहाँ पर बम है भाई, भाग फटाफट। तो यहाँ पर मुझे इसने किल कर दिया बेसिकली। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर जो है मैं और गेम प्ले कंटिन्यू नहीं रखूँगा Call of duty का, काफ़ी समय हो गया है, एक घंटा हो चुका है और भी गेम खेलना बाकी है। तो फटाफट से टेम्परेचर को मेजरमेंट कर लेते हैं। एक घंटे में यहाँ पर जो है टेम्परेचर कितना हुआ, तो रूम टेम्परेचर 33.2 के आसपास है, क्योंकि काफ़ी गर्मी है, मैं फ़ैन एसी ऑफ करके रखा हूँ। और Call of duty खेलते वक्त यहाँ पर जो है 43 के आसपास, मतलब पबजी खेलते वक्त जो हीट था वो Call of duty खेलते वक्त जो है थोड़ा सा कम हो गया है। पबजी खेलते टाइम जो है 44 तक हीट जा रहा था, जबकि Call of duty में यहाँ पर देख पा रहे होंगे 44, यहाँ पर भी 44 ही टच कर गया, तो मैंने यहाँ पर गलत बोला। तो बेसिकली यहाँ पर जो आप कोई भी गेम खेल ले, यहाँ पर एक घंटे तक गेम खेलते हैं गर्मियों के मौसम में, तो थोड़ा यहाँ पर जो है फ़ोन हीट हो रहा है, 44 45 टच कर जा रहा है। तो बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट गेम की तरफ। सो गाइज, अब जो आप ये गेम प्ले देख पा रहे हैं ये है फ्री फायर। और फ्री फायर को मैं यहाँ पर जो है एकदम अल्ट्रा हाई Graphics पे खेल रहा हूँ। और अगर गेम प्ले की बात करें तो गेम प्ले यहाँ पर काफ़ी स्मूथ है, कोई भी लैग फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिल रहा है। और फ्री फायर यहाँ पर जो है आप सिक्सटी FPS तक जो है gaming कर पाइएगा। मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, यहाँ पर जो है आप देख पा रहे होंगे जो है FPS यहाँ पर जो है 60 के आसपास, यहाँ पर जो है 48, 60, 59 ऐसे जो है वेरी कर रहा है। यहाँ पर जो है आपको gaming में फ्री फायर में काफ़ी मज़ा आएगा। अगर आप जो है फ्री फायर गेम खेलने के लिए इस फ़ोन को लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली मैं जो है आपको बोलूँगा ये गेम आप ले सकते हैं, आपको काफ़ी मज़ा आएगा फ्री फायर खेलने में इस फ़ोन में। और देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है मैं फ्री फायर को खेल पा रहा हूँ। और यहाँ पर मशरूम वगैरह जो है मैं खाता हूँ और थोड़ा सा एनर्जी बढ़ाता हूँ। यहाँ पर अंडा है तो अंडे को क्या करना है, मैं तो फ्री फायर ज़्यादा खेलता नहीं, तो आप बताइए यहाँ पर जो है अंडे से क्या अंडे से शायद कुछ निकलता है, तो शायद इन सबको कलेक्ट करना पड़ता है। हाँ, तो अंडे से कुछ निकलता है। मुझे जो है फ्री फायर का उतना नॉलेज नहीं है, बट फिर भी अगर मैं पबजी और Call of duty ज़्यादा खेलता हूँ तो बेसिकली अगर पबजी और Call of duty के हिसाब से जज करूँ, हालांकि यहाँ पर जो है गेम जो है एक तरीके का ही एक जैसा ही है, बैटल रॉयल जैसे कि हमें जो है Call of duty में देखने को मिलता है, पबजी में है, वैसे ही जो है यहाँ पर फ्री फायर भी है। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर फ्री फायर की बात करें तो फ्री फायर यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से, ओ एक बंदा आया तो पहले उसको उसको कल कर दो कर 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 दे, तो ये रहा बंदे को मैंने ख़त्म कर दिया। अच्छा हुआ था मेरे जो है बूस्टर वगैरह था, वरना मैं यहाँ पर जो है किल हो जाता इस बंदे से। तो जैसे कि आपने देखा फ्री फायर जो है आप इस फ़ोन में एकदम मस्त तरीके से खेल सकते हैं, आपको लैग फ्रेम ड्रॉप यहाँ पर जो है कोई भी इशू नहीं होगा। फ्री फायर के लिए ये गेम जो है काफ़ी बड़, मतलब ये फ़ोन जो है काफ़ी बढ़िया है, गेम बोल रहा हूँ। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर जो है अगर आप फ्री फायर जो है खेलना चाहते हैं इस फ़ोन में तो डेफिनेटली आप यहाँ पर जो है फ्री फायर को काफ़ी अच्छे तरीके से इंजॉय कर पाइएगा। सो गाइज अब जो आप ये गेम प्ले देख पा रहे हैं ये है एसफॉल्ट 9 और यहाँ पर जो है काफ़ी लोग कार रेस भी करते हैं। तो एसफॉल्ट 9 को मैंने यहाँ पर हाई Graphics में रखा हुआ है और यहाँ पर देख पा रहे होंगे एसफॉल्ट 9 जो है काफ़ी स्मूथली तरीके से रन हो रहा है। इनफैक्ट ये जो है मेरा तीसरा स्टेज है और यहाँ पर एसफॉल्ट 9 खेलने में आपको कोई भी लैग फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कितना अच्छे तरीके से यहाँ पर एसफॉल्ट 9 जो है प्ले हो जा रहा है। तो डेफिनेटली अगर आप जो है इस फ़ोन में एसफॉल्ट 9 को एंजॉय करना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छे तरीके से एंजॉय कर पाएंगे, आपको कोई भी लैग या फिर फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा। और मैंने यहाँ पर फिनिश भी कर लिया। अब जो है यहाँ पर टेम्परेचर भी मेजरमेंट कर लेते हैं। फिलहाल मैंने यहाँ पर जो है 4 गेम खेले हैं और फ्री फायर के टाइम मैंने मेजरमेंट करना भूल गया था। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर देख पा रहे हैं रूम टेम्परेचर 33.4 के आसपास हो गया। और फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें तो 44 स्टिल यहाँ पर जो है, तो 44 के आसपास यहाँ पर जो है फ़ोन का टेम्परेचर रह रहा है। और ज़्यादातर यहाँ पर जो है ऊपर की तरफ हीट कर रहा है, यहाँ पर जहाँ पर चिपसेट है, मीडियाटेक के चिपसेट जैसे कि आप सभी जानते हैं हीट होता है। और मैं यहाँ पर टाइमर को कर देता हूँ स्टॉप, क्योंकि यहाँ पर मुझे गेम खेलते हुए 1 घंटा 14 मिनट के आसपास का समय हो गया, काफ़ी ज़्यादा देर, मतलब 15 मिनट पकड़ लीजिए। 15 मिनट मैंने यहाँ पर gaming किया है इस फ़ोन में। और बैटरी परसेंटेज की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे 89% यहाँ पर जो है बैटरी है। मैं आपको जो है यहाँ पर सीधा बैटरी का ऑप्शन में ले जाकर ही दिखा देता हूँ। यहाँ पर बैटरी यहाँ पर कितना है, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे 89% यहाँ पर बैटरी, मतलब 11%। आप सोचिए 1 घंटा 15 मिनट खेलने के बाद 11% यहाँ पर सिर्फ बैटरी ड्रेन होता है। तो आफ्टर ऑल इसका बैटरी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। स्लो चार्ज लेता है, मैंने चार्जिंग टेस्ट करके रखा है, आई बटन पे लिंक मिल जाएगा, आप जाकर चेक कर सकते हैं। काफ़ी स्लो चार्ज लेता है, बट यहाँ पर बैटरी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया मिला इतना हीट होने के बावजूद। और ऑब्वियसली गर्मी का मौसम है, मैं यहाँ पर एसी फैन ऑफ करके जो है आपके लिए gaming रिव्यू कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं रूम टेम्परेचर यहाँ पर 33 के आसपास पहुँच गया और यहाँ पर जो है काफ़ी सारे लाइट वगैरह जल रहे हैं, जिस पर से यहाँ पर रूम टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हो गया है। तो आफ्टर ऑल यहाँ पर जो है देखा जाए तो फ़ोन का जो टेम्परेचर है वो मेरे हिसाब से जो है ठीक ठाक है। मीडियाटेक का चिपसेट जो है थोड़ा ओवर हीट होते हैं, बट इससे जो है फ़ोन को कोई भी इशू नहीं होता है। और साथ साथ यहाँ पर gaming परफॉर्मेंस में मुझे कोई भी जो है इशू नहीं नजर आया। पबजी यहाँ पर जो है मैं ग्लोबल वर्जन खेल रहा था, जिस वजह से थोड़ा बहुत मुझे जो है फ्रेम ड्रॉप या फिर चिपकने का इशू नजर आया, वो भी एमएस ज़्यादा होने की वजह से। ऑब्वियसली यहाँ पर जो है पबजी काफ़ी बढ़िया जो है यहाँ पर परफॉर्म करेगा, क्योंकि मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव जो प्रोसेसर है ना वो जो है एक मिड रेंज gaming प्रोसेसर है, तो उस हिसाब से यहाँ पर जो है gaming आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। Call of duty यहाँ पर काफ़ी बढ़िया चला, इनफैक्ट मल्टीप्लेयर में आपको 60 FPS तक जो है यहाँ पर दे देता है और बैटल रॉयल में आपको 30 FPS तक देखने को मिल जाता है Call of duty का। और फ्री फायर तो आप इसमें एकदम आंख बंद करके खेल सकते हैं, 60 FPS पे आपको यहाँ पर फ्री फायर खेलने का मौका मिल जाता है। और इनफैक्ट यहाँ पर जो Graphics भी फ्री फायर का काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो इसका gaming परफॉर्मेंस मुझे जो है इस प्राइस रेंज के हिसाब से काफ़ी बढ़िया लगा। बाकी आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए आपको इसका gaming परफॉर्मेंस कैसा लगा। I hope आप सभी को मेरा gaming रिव्यू वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दिएगा, साथ साथ चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहता हूँ। और एक बात है फ्रेंड, मैं जो है यहाँ पर सारी फ़ोन खुद से बाय करता हूँ, यहाँ पर कोई भी रिव्यू यूनिट मुझे नहीं आता है, तो इसके लिए जो है सब्सक्राइब करना बनता है। बाकी जो है इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी नीचे कमेंट्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, जहाँ पर मैं काफी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फायदा होगा, डायरेक्टली आपसे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा, स्क्रीनशॉट वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा, जिससे मैं आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिए। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technical के साथ।